नमस्कार साथियों, सुशांत की हत्या के आज आठ महीने पूरा हो गए। न्याय की लड़ाई लड़ते लड़ते और देखते देखते आठ महीना कैसे गुजर गए पता भी नहीं चला। याद है वो दिन मुझे जब पहली बार करीब चौदह जून की हत्या हुई थी, उसके तीन चार पाँच दिन के बाद मुझे किसी ट्विटर ग्रुप में जोड़ा गया था और अप्पू और रूपाली ने मेरे से संपर्क किया और उन्होंने ये बात मुझसे कही कि आप इस बात को उठाइए। मेरे अंदर भी बहुत ही पीड़ा थी और मैं तुरंत ही बोला कि आप लोग मैटर तैयार करो, मुझे थोड़ा सा डॉक्यूमेंट की हेल्प करो और मैं जाऊंगा आगे। तीन चार दिन लगा उन्हें और उन्होंने मुझे 28 पेज का डॉक्यूमेंट भेजा था। इन दोनों की हार्ड वर्क था, तीन चार दिन लोगों ने बहुत मेहनत किया और उस 28 पेज के एविडेंस के साथ मैं प्रधानमंत्री कार्यालय और गृह मंत्रालय में गया, वहाँ पे ये सारे डॉक्यूमेंट्स जमा कराए। वो दिन याद है, पहला दिन शुरुआती दिन था कि इस जस्टिस में एक पहला कदम हमारी तरफ से था। इसमें इन लोगों का बहुत ही सहयोग रहा, क्योंकि जो हम लोग लड़ाई पहले दिन से जो हमने स्टार्ट किया वो सबके सहयोग से और सबके आपसी तालमेल से ही ये हो पाया था कि एक ऐसा बना ग्रुप टीम कि स्टेप बाय स्टेप हम इसमें आगे बढ़ते गए। और हमने निर्णय लिया था कि हम लोग मिलकर के सब लोग पूरे ट्विटर पे रोज़ाना ट्रेंड चलाएंगे और धीरे धीरे लोग जुड़ते गए, आप सब लोग जुड़ते गए, आप सब लोग आए और एक बड़ा आंदोलन बन गया। और इस आंदोलन को जिंदा रखने में सबका सहयोग रहा, सभी लोग से लगातार आपसी बात होती रही। धीरे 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 इस आंदोलन को हमने इतना बड़ा किया कि बहुत सारे शहरों में इसकी टीम बन गई, बहुत सारे जगहों पे हम लोग इस आंदोलन को ग्राउंड लेवल पे करने लगे। और जो न्याय की जो मांग है वो लगातार हम उठाते रहे, कभी भी हम रुके नहीं, कभी भी हमने पीछे मुड़ के नहीं देखा। और ये एक ऐसा न्याय की लड़ाई है जो सर हर कोई अपने घर बैठ करके अपने पास से अपने साधन के अनुसार लड़ रहा है और ये हम लड़ते रहेंगे।